हेलो प्यारे viewers, how are you? I hope all of you are awesome. तो जैसा कि आप देख रहे हैं, हमने ये चैप्टर नंबर सेवन चल रहा है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बुक है, chapter number seven. Okay, chapter number seven है और चैप्टर नंबर सेवन का, चैप्टर नंबर सेवन का क्या नेम है? आ, वो cabinet and the president. Okay, अब इसी, इसके दो पार्ट्स पहले ही अपलोड किए जा चुके हैं। पार्ट वन में हमने थोड़े से बेसिक जो स्टार्टिंग का पोर्शन था वो कवर करा था, और जो सेकंड पार्ट है हमारा, सेकंड पार्ट में हमने ये cabinet, council of members, council of members and cabinet में डिफरेंस वो देखा था कि भाई मंत्रिपरिषद और मंत्रिपरिषद हो गया और मंत्रिमंडल जो होता है उसमें दोनों में डिफरेंस क्या है, मेन डिफरेंस क्या है वो देखा था, और उनके फंक्शंस के बारे में डिस्कस करा था। ओके, अब ये, ये वाला ये थर्ड पार्ट होगा सेवन्थ चैप्टर का। इसमें हम प्रेसिडेंट मतलब इसी चैप्टर का सेकंड मेन क्वेश्चन जो बनेगा हमारा वो यहीं से बनेगा, अगर बनेगा भी। ओके, तो वो अब ये हम यहाँ से देखते हैं, who is president, sorry president नहीं, who is prime minister. Prime minister कौन है? हाँ, कौन है प्रधानमंत्री, कौन है? तो वही हम यहाँ पर देखेंगे। देखो कौन होता है प्रधानमंत्री, देखो जैसा प्रधानमंत्री, जैसा कि आज के टाइम पे कौन है प्रधानमंत्री, who is our prime minister, वो है ना नरेंद्र मोदी जी, वो है हमारे प्रधानमंत्री हैं आज के टाइम पे। तो यहाँ पे देखो ये जो प्रधानमंत्री का सिस्टम था, प्रधानमंत्री मतलब उसमें जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, हमारा जो संविधान है, संविधान में प्रधानमंत्री के बारे में लिखा हुआ है, ठीक है। और ये हाँ सब क्या थोड़ा सा प्रधानमंत्री का जो सिस्टम है, हाँ कि भाई एक देश है, उस देश का प्रधानमंत्री होगा, भारत है, भारत का प्रधानमंत्री है। तो ये जो प्रधानमंत्री वाला सिस्टम है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहाँ से लिया गया, संविधान में कहाँ से लिया गया था? वो लिया गया ब्रिटेन में, क्योंकि अंग्रेज़ों का शासन था ना हमारे देश में, तो अंग्रेज़ों का शासन था तो अंग्रेज़ों, अंग्रेज़ कहाँ से थे? वो ये ब्रिटेन से थे। ब्रिटेन मतलब ये जो इंग्लैंड, स्कॉटलैंड, ये जो इतना यूरोप का जो यूरोप का पश्चिमी पार्ट था ना, वहाँ पर, वहाँ से ये सिस्टम, वहाँ पर ये देश पड़ते हैं, वहाँ से थे ये अंग्रेज़। ओके, और फिर, फिर उन्हीं का, उनका शासन था, इतने सालों तक उनका शासन रहा, तो उनकी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे संविधान में एज इट इज़ रखी गई चीज़ें, और लेकिन अपने अकॉर्डिंग उनमें थोड़े बहुत चेंजेस कर दिए गए अपने समाज या अपने, अपने देश के अकॉर्डिंग, क्योंकि वो एक डेवलप्ड देश है, मतलब वहाँ पर वो एकदम विकसित हो चुका है, काफ़ी चीज़ें वहाँ बहुत पहले आ चुकी हैं, लेकिन हमारे देश में बाद में वो चीज़ें आई, बाद में अभी वो डेवलपिंग स्टेज में अब धीरे धीरे डेवलप कर रहा है, है ना। वो पहले से तो तो बहुत सारी चीज़ें जो वहाँ की थी वो भारत में अपनाई गई। ओके तो वहीं से ये प्रधानमंत्री वाला सिस्टम भी उसी देश से लिया गया, क्योंकि वहाँ पर उस देश में हम क्या देखते हैं, ये ब्रिटेन में मतलब इंग्लैंड में क्या देखते हैं, वहाँ पर भी एक संसदीय शासन है। संसदीय शासन में संसद, एक संसद का होना, वही शासन हमारे देश में भी है। हमारे देश में भी तो संसद है ना एक, और वहाँ पर जो पूरी शक्तियाँ हैं, देश का जो मुखिया है वो कौन माना जाता है, वही वहाँ जो देश का मुखिया है वो राष्ट्रपति माना जाता है, और देश की जो पूरी शक्तियाँ हैं वो भी राष्ट्रपति को दी हुई हैं। लेकिन उनकी उन शक्तियों का जो यूज़ है वो जो प्रधान मतलब वहाँ के जो राष्ट्रपति हैं, वहाँ पर राष्ट्रपति नहीं, वहाँ पर सिर्फ राजा रानी का सिस्टम है। ओके, मतलब राष्ट्रपति के जगह पर राजा रानी, पूरे देश का जो मुखिया है राजा रानी को कंसीडर करा जाता है, और पूरे देश की जो शक्तियाँ हैं वो राष्ट्रपति उन्हीं उन्हीं राजा रानी को दी हुई हैं। ठीक है, और लेकिन वो जो शक्तियाँ हैं वो सिर्फ नाम मात्र की हैं, सिर्फ नाम के लिए वो शक्तियाँ दी हुई हैं। उन उन शक्तियों का जो प्रॉपर तरीके से यूज़ है या उनका उनका यूज़ करना या देश को चलाने का जो मेन काम है वो कौन करता है, वो वहाँ के जो वो है प्रधानमंत्री हैं या मंत्रिमंडल है, cabinet कह दो या Council of Ministers कह दो, वो चलाते हैं। समझ रहे हो? और सेम ही सेम क्या है, सेम सिस्टम भारत में भी है। भारत में भी राजा रानी का सिस्टम तो नहीं है, बट क्या राजा रानी की जगह पर प्रधान वो है, राष्ट्रपति है ना। राष्ट्रपति को, राष्ट्रपति देश का मुखिया है, उसको पूरी बहुत सारी पावर्स, मतलब संवैधानिक मुखिया देश का वही है, और सुप्रीम सबसे ज़्यादा पावर्स भी राष्ट्रपति को दी हुई हैं। लेकिन वो उन पावर्स का, उन शक्तियों का जो उपयोग है वो राष्ट्रपति खुद नहीं करते। समझ रहे हो? वो उन शक्तियों का जो यूज़ है वो कौन करता है, ये जो हमारे प्रधानमंत्री हो गए, प्रधानमंत्री हो गए या मंत्रिमंडल हो गए या मंत्रिपरिषद कह दो, ये आप देखना, वो सेकंड पार्ट भी प्लीज़ देखना अगर आपको ये मंत्रिपरिषद और मंत्रिमंडल में डिफरेंस जानना है तो, मेन डिफरेंस आप वहाँ से देखोगे तो आपको एकदम क्लियर हो जाना है। ओके, जो मंत्रिमंडल है वो छोटी होती है और मंत्रिपरिषद बहुत बड़ी होती है। ओके, तो यहाँ पर यही मंत्रिमंडल और मंत्रिपरिषद और प्रधानमंत्री, यही तो उन शक्तियों का यूज़ करते हैं ना, सारी शक्तियों का यूज़ वही करते हैं। जो राष्ट्रपति हैं वो सिर्फ नाम मात्र के मुखिया हैं। ठीक है, तो बस ये यहाँ पर लिखा हुआ है। और मतलब मेन चीज़ वही है, अगर आप देखो आ, आप यहाँ से भी ना पढ़ें, जो मैंने बोला है अगर आपको वो समझ में आ रहा है तो आप वही लिखिए। चलो ठीक है, फिर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, I hope. हाँ, मुझे लग रहा है। अभी देखो, अभी मैं नेक्स्ट पेज चेंज कर रही हूँ तो ओके, तो आप अभी पिछले पेज में क्या था? पिछले पेज में था इंट्रो। थोड़ा सा अगर प्रधानमंत्री के बारे में स्टार्ट कर रहे हो तो इंट्रो में आप वही चीज़ें लिख सकते हो जो मैंने आपको बोली। ओके, जो मैंने वहाँ पर एक्सप्लेन करी ना, आप एज इट इज़ चीज़ें भी लिख सकते हो अगर आपको वो समझ में आई हैं तो। देखो, आप रटने की कोशिश करोगे तो वो तो आपको याद करना पड़ेगा और कई बार रिपीट रिपीट करना पड़ेगा, तब जाके कहीं याद व्याद होगा। ओके, लेकिन अगर आप समझने की कोशिश करोगे और फिर समझ के फिर करोगे, बहुत मतलब अच्छे से समझ में आ जाता है। और फिर अगर हमें कई बार याद भी नहीं रटी वाली चीज़ें याद भी नहीं रहती ना, तो हम वो समझी वाली चीज़ को अपनी भाषा में, अपनी लैंग्वेज में कन्वर्ट करके लिखते हैं तो फिर अच्छा रहता है, हमें चीज़ें याद रहती हैं लंबे टाइम। ओके, अभी वो हो गई बात। अब नेक्स्ट पॉइंट आया कि हाउ टू अपॉइंट हिम, किसको, how to appoint the prime minister, prime minister को अपॉइंट कैसे करते हैं। देखो, जो एक बहुमत दल होता है, चुनाव होते हैं ना, आप यहाँ पे <laughs> इतना सारा तो मैं पूरा नहीं बता, देखो आपको मेन समझा दूँ। चुनाव होते हैं, दो पार्टियाँ होती हैं, मतलब चुनाव बहुत सारी पार्टियाँ लड़ती हैं। आज के टाइम पे हमारे देश में सेवन, सेवन है नेशनल लेवल की जो पार्टीज़ हैं, वो मतलब ये सरकार बना सकते हैं पूरे देश में, सात पार्टियाँ हैं सिर्फ। और बाकी की जितनी पार्टियाँ हैं वो रीजनल पार्टीज़ होती हैं, जो क्षेत्रीय दल जिन्हें बोला जाता है, और वो सिर्फ या तो राज्य में कोई सरकार बनाती हैं या ऐसी मतलब वही गठबंधन गठबंधन करके चीज़ें करते रहते हैं। ओके, मेन सात पार्टीज़ हैं जो आज के टाइम पे सेंट्रल लेवल में सरकार बना सकती हैं। ओके, इनका भी कुछ वो सिस्टम होता है जब आएगा, जब आप जानना। तो हाँ, देखो चुनाव हुए, चुनाव में हम ये तो नहीं देखते ना कि भाई पांच पार्टीज़ हैं और पांचों को बराबर बराबर वोटिंग मिल रही है, नहीं देखते ना ऐसा। अगर देखो हम नॉर्मली क्या देखते हैं कि भाई दो पार्टीज़ में ज़्यादा टक्कर होती है कि भाई एक ये हो गई और एक ये, जो दो पार्टीज़ में टक्कर आ, आप हमेशा से देखते होंगे, है ना। तो यहाँ पे क्या होता है कि भाई मान लिया ये वाली पार्टी है, ये पार्टी को बहुत ज़्यादा सीटें मिल गई, ये पार्टी जीत गई, इस पार्टी को इसके सेकंड नंबर पर सीटें मिली, जिसको इसको सेकंड नंबर पर मिली तो ये अपोजिशन का काम करती है, विरोधी दल जिसे बोलते हैं वो इस, इसका काम, ये पार्टी विरोधी दल का काम करती है, लेकिन जिसको, जिसको बहुमत मिला तो राष्ट्रपति अपॉइंट करते हैं हमारे किसको, हमारे प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति अपॉइंट करते हैं, राष्ट्रपति नियुक्त करते हैं। कैसे करते हैं? जो राष्ट्रपति हैं, राष्ट्र, अब चुनाव हो गए, ये पार्टी को बहुत ज़्यादा वोट मिल गई, ये मेजॉरिटी पार्टी है, इसे सरकार बनानी, तो राष्ट्रपति क्या करेंगे, राष्ट्रपति इस दल के सभी लोगों को बोलेंगे कि आप किसे प्रधानमंत्री बनाना है, तो सारे लोग आपस में डिसाइड करके एक व्यक्ति को बोलेंगे कि मतलब ये, एक व्यक्ति को बोलेंगे कि आप, आपको प्रधानमंत्री बनना। तो राष्ट्रपति क्या करते हैं, उस व्यक्ति को बुलाते हैं और फिर उसे क्या करते हैं, उसे प्रधानमंत्री डिक्लेयर कर देते हैं। तो ठीक है, प्रधानमंत्री डिक्लेयर कर देते हैं, प्रधानमंत्री नियुक्त कर देते हैं, अपॉइंट कर देते हैं। तो इस तरीके से प्रधानमंत्री नियुक्त हो जाते हैं। कौन करता है? राष्ट्रपति के द्वारा बहुमत दल की जो पार्टी है उस दल के एक नेता को राष्ट्रपति नियुक्त कर दिया जाता है। ठीक है, बस यही है मेन चीज़, यही है। और फिर और भी जितने मंत्रीज होते हैं कि भाई ये शिक्षा मंत्री होगा, ये विदेश मंत्री होगा, ये वित्त मंत्री होगा, ये वो मंत्री होगा, <laughs> ये ये मंत्री होगा, तो ये सारे जो मंत्रीज हैं वो मंत्रीज को भी कौन अपॉइंट करता है, कौन नियुक्त करता है? राष्ट्रपति ही नियुक्त करते हैं। ओके, कौन करते हैं? राष्ट्रपति ही नियुक्त करते हैं। बट लेकिन किसकी एडवाइस से? प्रधानमंत्री से सलाह लेकर। जब प्रधानमंत्री जिन जिन लोगों को बोलते हैं कि आपको ये, इसे ये डिपार्टमेंट देना है, इन्हें ये मिनिस्ट्री देनी है, इन्हें ये मिनिस्ट्री देनी है, तो राष्ट्रपति उसके अकॉर्डिंग उन्हें अपॉइंट कर देते हैं। अपॉइंट करने का मतलब नॉर्मली डिक्लेरेशन कर देते हैं कि ये ये मंत्री हैं, बस इस तरीके से इनकी नियुक्तियाँ हो जाती हैं। I hope आपको क्लियर हो गया हो। यहाँ पे कुछ नहीं दे रखा, यहाँ पे सिर्फ एक एग्जाम्पल देकर आपको, एग्जाम्पल क्या बहुत सारे एग्जाम्पल्स देकर आपको समझाने की कोशिश की होगी। और जो मैंने बोला अगर आपको वो समझ में आए तो आप वो ही लिख सकते हैं। ओके, आप बस यहाँ से ख़त्म, यहाँ से हो गया ये। अभी अब हम यहाँ से देख लेते हैं। अब राष्ट्र प्रधानमंत्री हो गए, नियुक्तियाँ हो गई, प्रधानमंत्री के बारे में जान लिया, प्रधानमंत्री की नियुक्ति के बारे में जान लिया। अब प्रधानमंत्री की शक्तियों के बारे में जान लेते हैं। Powers and functions of the prime minister. हाँ, which kind of functions and powers प्रधानमंत्री है या Prime Minster है। ओके, तो हम यहाँ पर ये देखेंगे। यहाँ पे देखो, यहाँ पे कुछ डेफिनेशंस देकर मीन्स कुछ लोग हुए हैं जो जिन्होंने प्रधानमंत्री के पद के बारे में कुछ बातें कही हैं कि प्रधानमंत्री को किस तरीके की शक्तियाँ दी हुई हैं, उन शक्तियों के बारे में मतलब अपनी कमेंट दी हैं कि भाई उनको जो लगा कि प्रधान जो पावर्स दी हुई हैं वो आ, कैसी पावर्स हैं, उसके बारे में ये दो एक दो कमेंट्स कर रखे हैं। अगर आप इनको भी अपने क्वेश्चंस में जैसे एग्ज़ाम में आए अगर क्वेश्चन में मेंशन करना चाहो तो कर सकते हो। जो कौन है ये? ग्लैडस्टोन। हाँ, ग्लैडस्टोन ने क्या बोला है? कहीं भी इतने छोटे पदार्थ की इतनी बड़ी इतनी बड़ी छाया नहीं है। मीन्स क्या, यहाँ पे देखो वैसे उन्होंने इनडायरेक्टली बोली बट बोली प्रधानमंत्री कि छोटे से पदार्थ, मतलब यहाँ पे बोला है कि एक प्रधानमंत्री है, एक छोटा सा प्रधानमंत्री है और उसकी इतनी व्यापक इतनी ज़्यादा शक्तियाँ दी हुई हैं, बस नहीं है। मतलब यहाँ पे कह रहा है किसी भी छोटी चीज़ की इतनी ज़्यादा बड़ी इतनी बहुत सारी शक्तियाँ नहीं हैं। तो यहाँ पे एक तरीके से उनका मजाक उड़ाने की कोशिश की गई है इन्होंने। ओके, चलो आप ऐसे नहीं लिखोगे कि मजाक उड़ाने की, अगर आपको मेंशन करना है तो आप एज इट इज़ मेंशन कर सकते हैं कि प्रधानमंत्री के बारे में इन्होंने बोला है, सॉरी इंग्लैंड के प्रधानमंत्री के बारे में बोल रहा है, ठीक है, ना कि भारत के।
ओके, जैसे कि नाम से ही आपको पता चल रहा होगा, ग्लैडस्टोन एक फॉरेन व्यक्ति का नाम है ना, तो इंग्लैंड के उन्होंने इंग्लैंड के प्रधानमंत्री के बारे में ऐसा बोला। अब एक और हैं जिन्हें ग्रिप्स हैं, वो क्या कहते हैं, उसकी शक्तियाँ एक तानाशाह जैसी दिखाई पड़ती हैं। तानाशाह जैसी दिखाई कर पड़ना मतलब क्या? तानाशाह मतलब होता है कि जो अपनी मर्ज़ी से कुछ भी करने लग जाए, हाँ, लोगों को ज़बरदस्ती उन पर शासन करने लग जाए, वो एक तानाशाह होता है। ज़बरदस्ती करना, उन्हें अपनी मर्ज़ी से कुछ भी करना, लोगों पर अत्याचार करना, वो तानाशाही वाली होती है। हाँ, हिटलर को तानाशाह तो बोला जाता था। हिटलर कौन था? जर्मनी का शासक था, बहुत क्रूल था वो, क्रूल मतलब बहुत डेंजर <laughs> तरीके का था, बहुत लोगों पर बहुत अत्याचार करे थे। वो भी ज्यूज़ थे ना, ज्यूज़, उन लोगों पर ज़्यादा करे थे। जैसे आपने कभी वो एनी बेस वो कहानी पढ़ी होगी ना, एनी की, एनी की डायरी करके कहानी कहीं पढ़ी होगी, तो वो जो एनी की कहानी है ना, वो वो उधर से रिलेटेड है। वो एक ज्यूस लड़की थी, हाँ, यहूदी, हाँ, ज्यूस को इंग्लिश हिंदी में बोलते हैं यहूदी, यहूदी लड़की थी, तो यहूदियों पर बहुत अत्याचार करे थे, क्योंकि ये नाजी था तो ये जातिवाद का सिस्टम था, थोड़ा सा धार्मिक धार्मिक चीज़ें, तो बहुत अत्याचार करे। तो वो तानाशाह बोलता है कि भाई ये प्रधानमंत्री हैं या प्रधानमंत्री, इनको इतनी सारी शक्तियाँ दी हुई हैं कि ये एक तानाशाह भी बन सकते हैं। तानाशाह मतलब अपनी मर्जी से कुछ भी बन कर सकते हैं, तो ये बोला यहाँ पे। चलो छोड़ो, अगर आपको ये करना हो तो एक दो मतलब कर सकते हैं, नहीं तो आपकी मर्जी। अभी इनके मेन फ़ंक्शंस के बारे में पढ़ लेते हैं कि क्या क्या शक्तियाँ दी हुई हैं प्रधानमंत्री। पहला दे रखा है मंत्री परिषद का निर्माण, formation of council of ministers. Formation करना, किसका फॉर्मेशन करना? मंत्री परिषद का। और मंत्री परिषद क्या है? <laughs> चलो मंत्री परिषद देखो, पहले तो मंत्री परिषद समझ लो। देखो मंत्री परिषद है कि भाई जो जो नहीं मतलब जौन सी पार्टी है, जो देखो अभी मैंने उधर बोला था ना, ये पार्टी है, ये पार्टी क्या है, बहुमत वाली पार्टी, मेजोरिटी पार्टी है, इसको बहुत सारी वोटिंग मिली है और ये जीत गई है। ओके, तो इसमें से एक को तो ला के प्रधानमंत्री बना दिया, एक को ला के क्या बना दिया, प्रधानमंत्री बना दिया। फिर प्रधानमंत्री ही तो करता है ना, और भी जो उसकी जो मंत्री परिषद है, मंत्री परिषद मतलब ये जो सारे के सारे लोग हैं जो जीते हैं उनको मंत्री बनाना, उनको किसी को किसी को रेलवे मिनिस्टर बनाना, एजुकेशन मिनिस्टर बनाना, खाद्य मिनिस्टर बनाना, वाहन मिनिस्टर बनाना, ये मिनिस्टर वो मिनिस्टर, कितने सारे दुनिया भर के मिनिस्टर्स होते हैं। वो सारे के सारे मिनिस्टर्स कौन चुनता है?
हम्म, का चुनाव, इन सब का चुनाव कौन करता है? Prime Minster करता है ना। Prime Minster चुनता है सबको, और फिर Prime Minster चुनने के बाद फिर राष्ट्रपति उन सबको नियुक्त कर देता है। तो निर्माण करा ना इसने, प्रधानमंत्री ने ही तो चुनाव कर दिया ना, इनका निर्माण करा, फॉर्मेट कर दिया कि इसको, Council of Ministers को। Are you getting my point? I hope आपको समझ में आ रहा होगा, और अगर समझ में आ रहा हो तो प्लीज़ मेरी या किसके लिए, सेटिस्फैक्ट्री के लिए, या मैं थोड़ी सी सेटिस्फाइड हूँ हो जाऊँ, उसके लिए आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। मुझे अच्छा लगेगा कि आपको थोड़ा बहुत समझ में आ रहा है। प्लीज़ करिएगा, अगर आपका खैर I can't force, हाँ, अगर आपको सच में लगे कि नहीं करना चाहिए, बताना चाहिए, तो प्लीज़ बताइएगा ज़रूर। मुझे अच्छा लगेगा जान के कि आपको समझ में आ रहा है। ओके, ठीक है। प्रधानमंत्री हो गया ना, इस तरीके से इसने निर्माण कर दिया, तो यहाँ पर वही चीज़ है, तो आप प्लीज़ देखिएगा इसको। ओके, जो मैं बता रही हूँ अगर आपको वो समझ में आ रहा है एज it is, तो आप एज it is अपनी भाषा में उसको लिखने की कोशिश करिएगा। ओके जी, चलो सेकंड पॉइंट जो यहाँ पे थोड़ा डिटेल में दे रखा है, तो आप इसको एक बार पढ़ लिए, पढ़ लेना, है ना। और जो सिर्फ समझने के लिए चीज़ें, समझने के लिए इस वीडियोस को देख रहा है, तो सिर्फ वो जो मैंने बोला है आप सिर्फ उतना भी कर सकते हैं। लेकिन जिनका ये सब्जेक्ट है, हाँ, पॉलिटिकल साइंस, ये मतलब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बुक है जिसके सिलेबस में, तो वो इसको प्लीज़ पढ़िएगा अगर बुक हो आपके पास, ना भी हो तो मैं आपको दिखा दे रही हूँ, पढ़ लीजिएगा। और ये बुक थोड़ी सी पुरानी है तो उसकी वजह से इसमें जो फैक्चुअल चीज़ें होती हैं ना, फैक्ट से रिलेटेड होती हैं, वो थोड़ी सी पुरानी हो सकती हैं। आज के टाइम पर जो आ, क्या है एट अ पॉइंट, तो आप सर्च कर सकते हैं, हाँ, यूट्यूब पे सर्च करके आप उसका पता कर सकते हैं सही कि करेक्ट डाटा आज के टाइम पे क्या है। पुरानी है तो पुराना डाटा दे रखा होगा इनमें। ओके, अभी सेकंड पॉइंट, विभागों का बंटवारा। देखो वही, देखो फर्स्ट पॉइंट से ये ये भी फर्स्ट पॉइंट से रिलेटेड है। विभागों का बंटवारा मीन्स क्या, बहुत सारे जो देखो वो था क्या, वो मंत्री परिषद का निर्माण था कि भी सारे मंत्रियों को कर इंक्लूड करके एक मंत्री परिषद का निर्माण कर देते। यहाँ पे विभागों का बंटवारा, वही जो वहाँ पर एक्सप्लेन करें ना, इसमें ही भी वही चीज़ें कि जो मंत्री परिषद निर्माण हो गई उनमें से अलग अलग मंत्रियों को निकाला और उनको अलग अलग विभाग दे दिए। शिक्षा विभाग, विदेश विभाग, गृह विभाग हो गया, और रक्षा विभाग हो गया, वित्त विभाग हो गया, हाँ, खाद्य विभाग हो गया, स्वास्थ्य विभाग, ये सारे विभाग दे दिए उनको।
समझ रहे हो ना? तो विभागों का बंटवारा भी प्रधानमंत्री ही करते हैं, ठीक है। हाँ, अब थर्ड पॉइंट, मंत्रियों को हटाने की शक्ति, पावर टू रिमूव मिनिस्टर्स। अब इसका क्या मतलब हुआ? देखो, पहले अपॉइंट करने की पावर है ना उसको कि भाई किसी को भी उसको क्या बोल दे कि भाई हाँ इसे अपॉइंट कर दिया जाए, इसको कोई भी मिनिस्ट्री पहले मतलब जो पार्टी के नेता हैं और दूसरे मिनिस्टर्स हैं उनको अपॉइंट करवाता है राष्ट्रपति के द्वारा कि भाई आप इसको ये विभाग के लिए मंत्री डिक्लेयर कर दो, इसको ये कर दो, इसको ये कर दो। लेकिन प्रधानमंत्री को क्या लगे कि भाई कोई मंत्री है वो अपना जो काम है वो सही से नहीं कर रहा और सही से नहीं कर रहा, उसकी बात भी नहीं मान रहा और जो विभाग है उस विभाग का काम भी सही से नहीं संभाल पा रहा, तो क्या प्रधानमंत्री उसको रिमूव करवा सकते हैं, राष्ट्रपति को बोलकर उसको उस पद से हटवा सकते हैं, मिनिस्ट्री से हटवा सकते हैं। ओके, इस तरीके से वो रिमूव करवा देते हैं। ओके, तो आप यहाँ से देखोगे तो आपको क्लियर हो जाना ये चीज़ें। अब यहाँ पे आपको एग्जाम्पल देकर थोड़ा सा समझा रखा है। ओके ओके, फोर्थ पॉइंट देखते हैं। हम तो पॉइंट का मतलब समझ रहे हैं और पॉइंट के अंदर एक्चुअल में चीज़ें होनी क्या चाहिए या होंगी क्या। हम मेन जैसे होता है ना भाव, अगर हिंदी वगैरह आपने कभी टेंथ ट्वेल्थ या आज के टाइम पे वैसे पढ़ भी रहे होंगे तो उसमें होता है जैसे कोई भी वो होता है, कोई भी पैराग्राफ होता है जो कवियों के द्वारा लिखा हुआ है, उसका होता है ना स्वप्रसंग व्याख्या होती है, उसमें व्याख्या में होता है ना भाव, मतलब जैसे कोई भी बोलते हैं कि इस कविता का क्या भाव है स्पष्ट करिए, मतलब मेन आइडिया क्या है, तो हम वही वो भाव ही पढ़ रहे हैं इनमें। ओके, ये मेन आइडिया है क्या इन पॉइंट्स का। आई होप आपको सारे क्लियर हो रहे होंगे, है ना। चलो थर्ड।